नमस्कार, आप देख रहे हैं Equality News और मैं हूं काजल आपके साथ। कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और इस लाइन को साधारण सब्जी बेचने वाले दो युवाओं ने साबित कर दिया है। जी हां, मध्यप्रदेश के इंदौर की अंकिता नागर और सतना से शिवाकांत कुशवाहा ने सिविल जज बनकर न केवल अपने परिवार का नाम रोशन किया बल्कि दुनिया के लिए एक मिसाल पेश की है।
कड़ी संघर्ष के बाद सब्जी का ठेला लगाने वाले शिवाकांत कुशवाहा ने सिविल जज की परीक्षा में सफलता हासिल की है। सतना जिले के अमरपाटन के रहने वाले शिवाकांत कुशवाहा को दसवीं बार में सफलता हाथ लगी है। परिणाम आने के बाद परिवार में खुशी की लहर है। इसके बाद बधाई देने वाले लोगों का भी तांता लग गया है। ओबीसी वर्ग से प्रदेश में शिवाकांत कुशवाहा ने दूसरा स्थान प्राप्त किया है। बड़ी मेहनत और कठिन परिश्रम के बल पर शिवाकांत कुशवाहा ने ये मुकाम हासिल किया है। अपनी सफलता से पूरे प्रदेश में जिले का नाम रोशन किया है, तो वहीं दूसरी ओर एक साधारण सब्जी बेचने वाले की बेटी ने जज बनकर अपने पिता का नाम रोशन किया है। अंकिता के पिता सब्जी का ठेला लगाते हैं। 25 वर्षीय अंकिता नागर ने सिविल जज एग्जाम में एससी कोटे के तहत पांचवी रैंक हासिल की है। बेटी की इस उपलब्धि से परिवार में सभी बेहद खुश है। माँ-बाप की तपस्या और अंकिता की मेहनत रंग लाई है। अंकिता के माता-पिता बचपन से ही सब्जी का ठेला लगाकर उसे पढ़ाते आ रहे हैं। बड़ी मेहनत के बाद अंकिता ने माँ-पिता के सपनों को पूरा कर दिखाया है। बुधवार को जैसे ही रिजल्ट हाथ लगा, हाथ में रिजल्ट लेकर खुशी से झूमती सीधे सब्जी बेच रही मां के पास पहुंची और बोली, मम्मी मैं जज बन गई। आपको बता दें, अंकिता के पिता इंदौर में मूसाखेड़ी में सब्जी का ठेला लगाते हैं।
अंकिता ने बताया कि वो तीन साल से सिविल जज की तैयारी कर रही है। इसके बाद कड़ी मेहनत के साथ जज की तैयारी में जुट गई। दो बार चयन न होने के बावजूद उन्होंने हार नहीं मानी। माता-पिता का हौसला मुझे हिम्मत देता रहा। इसके बाद आखिरकार उनकी मेहनत रंग लाई और वो जज बन गई।
इंदौर की अंकिता नागर और सतना से शिवाकांत कुशवाहा, इन दोनों को ही काफी संघर्ष करना पड़ा, जिसके बाद ये दोनों इस मुकाम पर पहुंच पाए हैं। देखा जाए तो दोनों के परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है। बावजूद इसके इन दोनों ने अपनी पढ़ाई के बीच अपनी आर्थिक बदहाली को नहीं आने दिया और अपना मुकाम हासिल कर लिया। आज के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News. खबरों की और भी जानकारी के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।